Om shanti. 25 अगस्त 2007 दादी प्रकाशमणि जी के अव्यक्ति मास स्मृति दिवस पर अनेक भाई बहनों के हम दादी जी के साथ के अनुभव सुन रहे हैं। तो ऐसी दादी जिसे प्रकाश स्तंभ कहो, प्रकाश पुंज कहो, बाबा के यज्ञ की प्रकाश मणि कहो, तो ऐसी दादी प्रकाशमणि जिसने बाबा के यज्ञ को विश्व के कोने कोने तक पहुंचाया, ऐसी दादी जी के बारे में ब्रह्मा कुमार आत्म प्रकाश जी अपना अनुभव सुनाते हैं, जो संपादक हैं ज्ञान अमृत के। भाई जी कहते हैं, दादी मास्टर ज्ञान का सागर थी। प्यारी दादी जी बाबा की अनन्य रत्न मुरब्बी बच्चा तो थी ही, परंतु पुरुषार्थ करते करते हमारे देखते देखते वे बाप समान बन गईं। आप कहेंगे कैसे? देखिए, प्यारे बाबा गुणों के सागर हैं, वे ज्ञान के सागर हैं। दादी जी में भी ज्ञान कूट कूट कर भरा हुआ था। बाबा ने उनको चुना जापान में शांति का संदेश देने के लिए। उनमें वो योग्यता थी कि आत्माओं के प्रश्नों के उत्तर दे सकें, उन्हें संतुष्ट कर सकें। सारा जीवन वे ज्ञान रत्न बांटती रहीं। अंत में भी उनके प्रश्न उत्तर हम सभी ने पढ़े हैं। कितने सारगर्भित उत्तर वे अस्वस्थ शारीरिक हालत में भी देती रहीं। कितने सारगर्भित उत्तर वे अस्वस्थ शारीरिक हालत में भी देती रहीं। उनमें ज्ञान की पराकाष्ठा थी। वे मास्टर ज्ञान सागर थीं। प्यारे बाबा पवित्रता के सागर हैं, तो दादी जी ने भी सारे जीवन कभी झूठ नहीं बोला। यह किसकी निशानी? असीमित पवित्रता की। झूठ भी नहीं बोला, अन्य बातें तो दूर की रहीं। यह बहुत बड़ी आश्चर्यकारी धारणा थी। सबके लिए सुखदाई थी हमारी दादी। पवित्रता के बल से त्वचा और चेहरा चमकता है। दादी जी का चेहरा अंत तक प्रकाश की किरणें विकिरण करता रहा। प्यारे बाबा शांति के सागर हैं। 50 वर्षों के सानिध्य में हमने कभी दादी को अशांत उदास नहीं देखा।
सदा मुस्कुराते हुए देखा। बाबा प्रेम के सागर हैं तो दादी भी प्रेम की देवी थी। भगवान सुख के सागर हैं तो दादी जी सदा सबके लिए सुखदाई बनी थी। कभी स्वप्न मात्र, संकल्प मात्र भी ना दुख लिया ना दिया। भगवान आनंद के सागर हैं तो दादी जी को भी हमने सदा अतीन्द्रिय आनंद में मगन देखा। भगवान सर्व शक्तियों के सागर हैं तो दादी जी सर्व शक्तियों की अधिष्ठात्री देवी थी। आध्यात्मिक शक्तियां उनके हर कर्म से झलकती थीं। इन्हीं शक्तियों के बल से वे हर असंभव दिखने वाली बात को संभव बना लेती थी। इस प्रकार दादी जी गुणों की धारणा में बाप समान बन गईं। भाई जी कहते, दादी सदा कहती, तुम निश्चिंत रहो, हमने मम्मा की भी खूब पालना ली थी, परंतु कभी यह नहीं सोचा था कि साकार में इनसे अलग होना पड़ेगा। दादी जी निमित्त बनी तो दादी जी से भी भरपूर पालना, प्यार, मार्गदर्शन मिलता रहा। दादी जी के संग बीते मधुर क्षण अब तक रह रहकर याद आते हैं। एक बार मैं दादी जी के साथ बैठा था। मैंने कहा, दादी हम तो बाबा के बड़े भोले बच्चे हैं, बाबा के बड़े बड़े महारथी बच्चे हैं, बड़े बड़े भाषण करने वाले भी हैं, मैं तो नहीं कर सकता। दादी जी यह सुनकर आधा मिनट के लिए मौन सी हो गई। फिर बोली, नहीं आत्म, नहीं, तुम बहुत समझू हो, इतना बड़ा कारोबार कैसे चलता है समझ है, तभी तो चला रहे हो ना। मैंने कहा, दादी यह तो ऊपर वाला चला रहा है। दादी ने तुरंत कहा, यही तो समझ है, यह समझना कि सब ऊपर वाला चला रहा है, वास्तविक समझ यही है। मैंने कहा, दादी जी जब प्रेस प्रारंभ की थी तो कई लोग कहते थे, देखना यह समस्या आएगी, वह समस्या आएगी, और प्रेम के संबंध में कई बातें आती भी हैं, और प्रेस के संबंध में कई बातें आती भी हैं, परंतु ऊपर वाला पता नहीं कैसे चाबी घुमाता है, सब कुछ स्वतः ही ठीक हो जाता है और छपाई का कार्य निर्विघ्न चलता रहता है। दादी ने कहा, तुम निश्चिंत रहो, मैंने भी अपने मैंने भी अपने को भाग्यशाली समझा कि इतनी महान दादी जी ने मेरे लिए ऐसा महावाक्य उच्चारण किया। दादी जी हिसाब चुकतू करती थी। दादी जी एक बार किसी महारथी ने काफी तकलीफें अनुभव करने के बाद शरीर छोड़ा था। मैंने कहा, दादी बाबा करे हम ऐसी तकलीफ सहन करके ना जाएं। ऐसा पुरुषार्थ और सेवा करने के बाद भी तकलीफें आती हैं तो अच्छा नहीं लगता। दादी ने कहा, चुप, ये सब हिसाब किताब यहाँ चुकतू होते हैं। बाबा ने कहा है पॉलिश होती है, जन्म जन्म के हिसाब किताब लेन देन अगर यहाँ चुकता हो जाएगा तो धर्मराज के सामने उसे सलाम भी करने की जरूरत नहीं पड़ेगी और ही धर्मराज उसको सलाम करेगा। मैंने कहा, दादी हम तो बैठे बैठे उड़ जाना चाहते हैं। दादी ने कहा, शरीर से न्यारे होने का पुरुषार्थ करो तो ऐसा भी हो सकता है, अर्थात यह भी संभव है। बिना मांगे सब दे देती थी दादी। प्रेस में जो भी चीजें छपती थी उन्हें दिखाने में अक्सर दादी जी के पास जाता था। चित्र पत्रिका पुस्तकें छपती ही रहती थीं और इनके कारण बार बार दादी जी के सम्मुख जाना होता ही था। जब पत्रिका ज्ञान अमृत लेकर जाते थे तो चित्र, लेख आदि सब बहुत ध्यान से देखती थीं और हमेशा पूछती थीं कितनी पत्रिकाएं छपती हैं। उस समय संख्या 1,60,000 थी। जब मैं यह संख्या बताता था तो बहुत प्रसन्न होती थी। फिर एक पत्रिका का खर्च और उस पर बचत का भी पूरा हिसाब पूछती थी। इस प्रकार साहित्य के संबंध में उनकी अमूल्य मार्गदर्शना और प्रोत्साहन मिलता रहता था। कारोबार में उनकी दिलचस्पी देखकर हमारा उमंग द्विगुणित हो जाता था। बिन मांगे दादी जी सभी सुविधाएं प्रदान करती थी। हमारे पास पहले बाइंडिंग के लिए अलग से स्थान नहीं था, एक ही जगह छपाई, बाइंडिंग आदि होती थी। दादी जी एक बार मशीन का उद्घाटन करने आई। जब दादी ने देखा कि जगह कम है और कारोबार बहुत विस्तृत, तो स्वयं ही बाइंडिंग के लिए एक पूरा हॉल प्रदान कर दिया। हमारे बिना कहे हर सुविधा प्रदान करने में दादी जी हमेशा पूरी मददगार बनकर रहती थी।
दादी के वरदानी बोल आज जीवन का आधार बनकर इसे निर्विघ्न आगे बढ़ा रहे हैं और आगे भी बढ़ाते रहेंगे। दादी जी की गुणमूर्त छवि अव्यक्त होते भी साकार की भांति दिल में समाई हुई है और प्रेरित प्रोत्साहित कर रही है। तो ये थे ब्रह्मा कुमार आत्म प्रकाश भाई जी के अनुभव दादी प्रकाशमणि जी के साथ के। और अनेक भाई बहनों के अनुभव सुनने के लिए बाबा के चैनल को सब्सक्राइब करें। अच्छा, Om shanti.